नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं, लाभ तथा हानि। इसमें कुछ टर्म्स हैं जो देख लेते हैं पहले। क्रय मूल्य, जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती है वह मूल्य इस वस्तु का क्रय मूल्य कहलाता है। और विक्रय मूल्य क्या है? जिस मूल्य पर कोई वस्तु बेची जाती है उसे विक्रय मूल्य कहते हैं। लाभ क्या है? विक्रय मूल्य, जिस मूल्य पर वस्तु बेची जाती है और क्रय मूल्य जिस पर खरीदी जाती है का अंतर लाभ होता है। जैसे कोई वस्तु हमने सौ रुपये की खरीदी और एक सौ दस में बेची, तो इन दोनों का अंतर जो है दस रुपये, वो हमारा लाभ हो गया। हानि क्या है कि कोई वस्तु क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, मैंने सौ रुपये की कोई वस्तु खरीदी और नब्बे में बेची, तो जो दस रुपये है वो हमें हानि हुई। नोट करने वाली बात यह है कि लाभ तथा हानि हमेशा क्रय मूल्य पर गिने जाते हैं। लाभ परसेंट निकालने का फार्मूला है लाभ जितना हमें लाभ हुआ है गुना सौ अपॉन क्रय मूल्य जितने पे वस्तु खरीदी गई है। और हानि के हानि परसेंट निकालने के लिए क्या करेंगे? हानि गुना सौ बटे क्रय मूल्य, हानि जितनी हुई है गुना सौ बटे जिस पे खरीदी गई है। लाभ निकालने के लिए एक फार्मूला है क्रय मूल्य जितने वस्तु खरीदी गई है गुना ला, लाभ प्रतिशत जितना लाभ परसेंट लाभ हुआ है बटे सौ। तो अब हम आर एस अग्रवाल की बुक में जो एग्जाम्पल दिए हैं उन्हें पहला एग्जाम्पल देखते हैं। ये क्या है कि राम ने एक गाय आठ हज़ार दो सौ पचास रुपये में खरीदी कर चार परसेंट लाभ पर बेच दी। गाय का विक्रय मूल्य क्या है? कोई गाय है वो आठ हज़ार दो सौ पचास रुपये में खरीदी और चार परसेंट लाभ, चार परसेंट, चार परसेंट को हम एक बटा पच्चीस बोल सकते हैं, या ऐसे कर लो चार बटे सौ, सौ से एक कटेगा पच्चीस, तो ये एक, एक बटा पच्चीस ऐसे ही आया, लेकिन एग्जाम में इतना टाइम होता नहीं तो इसलिए पहले से ही याद करने में अच्छा है। तो एक बटा पच्चीस हो गया। अब उसने कहा कि चार परसेंट हानि, हानि हुई है, चार परसेंट का लाभ हुआ है, तो लाभ होता है तो इसमें फार्मूला क्या है कि ये एक बटा पच्चीस है, एक को पच्चीस में जोड़ के ऊपर लिख लेंगे, अगर हानि होती तो घटा के ऊपर लिख लेते, तो ये हो जाएगा छब्बीस बटे पच्चीस। अभी पूछ रहे हैं गाय का विक्रय मूल्य क्या है, तो आठ हज़ार दो सौ पचास गुना छब्बीस बटे पच्चीस। अब इसकी कैलकुलेशन करते हैं तो पच्चीस से इसको पच्चीस से कर लेंगे, पच्चीस से तीन बार कटेगा, उसके बाद बचेंगे सात, पच्चीस ती पिछहत्तर, पच्चीस, पच्चीस से फिर इसके बाद पच्चीस से तीन बार कटेगा, पच्चीस से पिछहत्तर, और ये हो जाएगा तीन सौ तीस रुपये, तीन सौ तीस गुना छब्बीस, तो ये आ जाएगा आठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। ये इसका आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो आपको ये क्लियर हो जाएगा। किशन ने एक कुर्सी चार सौ नब्बे रुपये में खरीद कर पाँच प्रतिशत हानि पर बेच दी। कुर्सी का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
चार सौ नब्बे रुपये में कुर्सी खरीदी, पाँच परसेंट हानि हुई, तो पाँच परसेंट को हम एक बटा पच्चीस, एक बटा बीस भी लिख सकते हैं। ये, ये एक बटा बीस ऐसे लिखा कि पाँच बटे सौ, ये कटेगा बीस बार, तो ये एक बटा बीस हो गया। हम अभी फार्मूला बताया है कि अंश को हर में से हानि है तो घटा लेते हैं, लाभ हो तो जोड़ लेते हैं। तो हानि हुई तो इसे घटा लेंगे और ऊपर लिख लेंगे, ये हो जाएगा उन्नीस बटे बीस। तो पूछ रहा है कि विक्रय मूल्य क्या है, मतलब जितने बेची गई वो पूछ रहा है, हानि पे बेची है तो ये उन्नीस बटा बीस। अब क्या इसको सिंपल कर लेते हैं, जीरो से जीरो, ये इससे कट जाएगा चौबीस दशमलव पाँच बार, चौबीस दशमलव पाँच गुना उन्नीस आंसर आ जाएगा, इनकी गुना करके चार सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मेज को पाँच सौ सत्रह रुपये में बेचने पर दस परसेंट लाभ होता है, मेज का क्रय मूल्य क्या है, मतलब जितने में खरीदी गई वो पूछ रहा है। ये पाँच सौ सत्रह रुपये में बेच दी इसने, विक्रय मूल्य है इसका, और दस परसेंट लाभ होता है, दस परसेंट, दस परसेंट को हम एक बटा दस भी लिख सकते हैं। ये मैंने percentage के पार्ट वन में ही बताया, इसे दोबारा भी देख लेते हैं। सौ परसेंट को हम लिखते हैं एक, पचास परसेंट को एक बटा दो, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट को एक बटा तीन, पच्चीस परसेंट को एक बटा चार, बीस परसेंट को लिखते हैं एक बटा पाँच, सोलह सही दो बटा तीन को एक बटा छः, चौदह सही दो बटा तीन को एक बटा सात, बारह सही एक बटा दो परसेंट को एक बटा आठ, ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट को एक बटा नौ लिखते हैं, दस परसेंट को एक बटा दस, नौ सही एक बटा ग्यारह को एक बटा ग्यारह लिखते हैं, आठ सही एक बटा तीन को एक बटा बारह लिखते हैं, साढ़े सैंतीस परसेंट को लिखते हैं तीन बटा आठ, बासठ सही एक बटा दो परसेंट को पाँच बटा आठ लिखते हैं, और सैंतीस सही पाँच परसेंट को लिखते हैं, सैंतीस दशमलव पाँच परसेंट को लिखते हैं सात बटा नौ। ये हमें याद करने पड़ेंगे क्योंकि एग्जाम में टाइम की कमी होती है, तब ये क्वेश्चन भी सिंपल आपको लगने लगेंगे। तो अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। दस परसेंट को हम एक बटा दस लिखते हैं, लाभ होता है तो हमेशा अंश को हर में जोड़कर ऊपर लिखते हैं, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटे दस। लेकिन वो पूछ रहा है ये, ये इसने विक्रय मूल्य दिया है, क्रय मूल्य पूछा है, मतलब पहला मूल्य जितने में खरीदी गई थी। तो इसको इसके लिए क्या करते हैं, पहला मूल्य निकालने के लिए उल्टा करके गुना कर देंगे, तो ग्यारह से भाग देंगे तो ग्यारह से चार बार कटेगा, ग्यारह चौक चवालीस, ये बच गए सात, ये सात उतार लिया, सतहत्तर को ग्यारह से कटेगा सात बार, तो ये हो जाएगा सैंतालीस गुना दस बराबर चार सौ सत्तर रुपये। चार सौ सत्तर रुपये में उसने मेज खरीदी थी, ये इसमें पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक हीटर को पाँच सौ पिचासी रुपये में बेचने पर दस परसेंट हानि होती है, हीटर का विक्रय मूल्य क्या है? इसमें पाँच सौ पिचासी रुपये पे बेचता है, ये विक्रय मूल्य नहीं, इसका क्रय मूल्य पूछा हुआ है। पाँच सौ पचासी रुपये में बेचता है और दस परसेंट की हानि होती है। दस परसेंट को हम लिखते हैं एक बटा दस। हानि है तो मैंने बताया था कि घटा के ऊपर लिख लेंगे, नौ बटा दस। उसके बाद इसने विक्रय मूल्य पूछा है तो पहला दाम पूछा है तो उल्टे करके गुना कर लेंगे इसमें भी, क्योंकि ये विक्रय दिया है, क्रय पूछा है तो उल्टा करके गुना कर लेंगे, हो जाएगा दस बटा नौ। नौ से नौ से छः बार कट जाएगा चौवन और चार बचेंगे, फिर पाँच उतार लेंगे, नौ बजे पैंतालीस, पैंसठ गुना दस, ये आ जाएगा छः सौ पचास रुपये। ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं। एक घड़ी को चार सौ चालीस रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को दस परसेंट हानि होती है। वैसे कितने रुपए में बेचेगी उसे पंद्रह परसेंट का लाभ हो। इस तरह क्वेश्चन में क्या है कि इसकी ट्रिक है, जो पूछा गया है उसे ऊपर लिखते हैं और जो दिया गया है उसे नीचे लिखते हैं। अगर लाभ है तो तो सौ में से सौ में जोड़कर और हानि को सौ में घटाकर, सौ में से घटाकर। अब इसे प्रैक्टिकल करके देखते हैं। ये चार सौ चालीस रुपये में बेचने पर दस परसेंट हानि होती है, तो ये तो एग्जाम में दिया गया है, इसमें क्वेश्चन में दिया गया है और पूछ रहा है कि कितने प्रतिशत रुपये में बेचेगी पंद्रह परसेंट लाभ हो। तो जो पूछा गया है वो पूछा गया है कि दस पंद्रह परसेंट लाभ उसे सौ में जोड़कर एक सौ पंद्रह हो जाएगा, और जो दिया गया है उसे सौ में से घटाकर दस परसेंट हानि हो तो इसे सौ में से घटा लेंगे तो ये होगा नब्बे। अब इसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं। ये जीरो से जीरो कट जाएगा। अब नौ से देख लेते हैं इसे, नौ से इसे काट लेते हैं। नौ एकम नौ, पाँच बचे, नौ सिक्स चौवन, ये सोलह बार कट गया, एक सौ पंद्रह गुना सोलह, तो सोलह पंजे, ये सोलह पंजे होगा अस्सी, आठ इसके हासिल हो जाएंगे, सोलह एकम सोलह और आठ चौबीस, दो बचे, सोलह एकम सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह सौ चालीस रुपये में बेचे जब उसे पंद्रह परसेंट का लाभ होगा। ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक साइकिल को दो हज़ार सत्तर रुपये में खरीदने बेचने से एक व्यक्ति को पंद्रह परसेंट लाभ होता है, वह इसे कितने रुपए में बेचेगी उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हो।
दो हज़ार सत्तर रुपये में वो उसको बेचता है। अभी मैंने बताया था, इसने पूछा है कि वह कितने बेचे, पच्चीस परसेंट का लाभ हो। जो पूछा गया है उसे ऊपर सौ में जोड़ कर लिखते हैं, तो ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस। और जो दिया गया है, अगर लाभ है तो सौ में जोड़कर, अगर हानि है तो सौ में घटाकर। इसने दिया है कि पंद्रह परसेंट का लाभ होता है तो उसे सौ में जोड़कर, क्योंकि लाभ है। अब इसको कैलकुलेशन कर लेते हैं। ये पाँच से कट जाएगा, पाँच से दो बार कटेगा, एक बचा पाँच, ये पाँच से कटेगा तेईस बार और ये पाँच से कटेगा पच्चीस बार। अब तेईस तेईस नंबर हो गए दो सौ सात, ये नौ बार कट जाएगा, ये नब्बे, तो ये हो जाएगा नब्बे गुना पच्चीस, तो पच्चीस नंबर होते हैं दो सौ पच्चीस और एक ये जीरो, तो दो हज़ार दो सौ पचास रुपये में बेच बेचना चाहिए उसे, तभी उसे पच्चीस परसेंट का लाभ होगा। इस क्वेश्चन में मैंने क्या बताया है कि जो क्वेश्चन में दिया गया है, जो पूछा गया है उसे ऊपर लिखते हैं। अगर लाभ पूछा गया है तो सौ में जोड़कर, अगर हानि है तो सौ में से घटाकर, और जो दिया गया है उसे नीचे लिखते हैं। लाभ हो तो सौ में जोड़कर, हानि हो तो सौ में घटाकर। इसने बताया है कि उसे पच्चीस पर पूछा है कि पच्चीस परसेंट का लाभ होना चाहिए, तो सौ में जोड़ा एक सौ पच्चीस हो गया, और दिया हुआ है कि पंद्रह परसेंट का लाभ होता है तो सौ में जोड़ दिया एक सौ पंद्रह हो गया। कैलकुलेशन करने पे आया बाईस सौ पचास रुपये, ये इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी वस्तु को एक हज़ार चौबीस रुपये में बेचने से दुकानदार को बीस परसेंट हानि होती है। इस वस्तु को चौदह सौ बहत्तर रुपये में बेचने से कितने प्रतिशत लाभ होगा? एक हज़ार चौबीस में बेचने से दुकानदार को बीस परसेंट हानि होती है। इस वस्तु तो इस दुकानदार को बीस परसेंट हानि होती है, हानि तो बीस परसेंट को हम एक बटा पाँच भी लिख सकते हैं, जो कि मैंने पहले ही बताया था आपको। बीस परसेंट बराबर एक बटा पाँच। तो हानि हुई तो अंश को हर में से घटाकर ऊपर लिख लेंगे, तो चार बटा पाँच। लेकिन वो पूछ, ये तो हुआ इतने में हानि होती है, तो क्रय मूल्य जानने के लिए क्या करेंगे, उल्टा करके एक हज़ार चौबीस गुना पाँच बटे चार गुना कर लेंगे। अभी देख लेते हैं, चार से इसको काट लेते हैं, तो ये चार से दो बार कट जाएगा, बचेंगे दो, चार पंजे बीस, दो बचे चार छिक चौबीस, दो सौ छप्पन गुना पाँच, दो सौ छप्पन गुना पाँच करने पे आएगा ये बारह सौ अस्सी रुपये। ये इसका क्रय मूल्य है। अब ये कह रहा है कि इसको एक सौ चौदह सौ बहत्तर रुपये में बेचने पर कितना लाभ होगा, तो चौदह सौ बहत्तर में से बारह सौ अस्सी घटा लेंगे तो हो जाएगा दो, सत्रह में से आठ गए तो नौ बचेंगे, और यहाँ पे एक बच गया था तो एक सौ बानवे रुपये का लाभ होता है। अब लेकिन ये पूछ रहा है लाभ परसेंटेज, तो लाभ परसेंटेज हमेशा क्रय मूल्य पर निकालना पड़ता है, तो एक सौ बानवे बटे बारह सौ अस्सी गुना सौ, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, इसको हम चार से काट लेते हैं, चार तीन बारह और चार दूनी आठ, और ये चार से कटेगा, चार चौक सोलह, उसके बाद बचेंगे तीन, चार अठे बत्तीस, ये हो जाएगा चार सौ अस्सी बटे बत्तीस। उसके बाद इसे फिर चार से देख लेते हैं, चार से आठ बार कटेगा और चार से ये बारह, एक सौ बीस बार कटेगा। अब आठ से देख लेते हैं तो आठ एकम आठ बच्चे चार, आठ पंजे चालीस, तो पंद्रह परसेंट जो है ना, पंद्रह परसेंट लाभ होगा उसे अगर वो इसे चौदह सौ बहत्तर रुपये में बेचता है। दोबारा देख लेते हैं, एक हज़ार चौबीस रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है। बीस परसेंट को लिखा एक बटा पाँच, हानि है तो चार बटा पाँच, क्योंकि अंश को हर में से घटाकर ऊपर लिखते हैं, ये ट्रिक है। और ये एक बटा पाँच कैसे आया तो वैसे बीस बटे सौ, बीस से पाँच बार कटा तो एक बटा पाँच, इसे सीधा याद कर लेने में फ़ायदा है। उसके बाद हम क्रय मूल्य देखते हैं। इतने में बेचने में तो हमें हानि हुई थी, तो लाभ जानने के कितने पे क्रय मूल्य क्या है, तो इसके उल्टी करके गुणा कर लेते हैं। ये गुणा करने पर आया बारह सौ अस्सी रुपये। अब ये कह रहा है कि चौदह सौ बयालीस, चौदह सौ बहत्तर रुपये में बेचे तो कितना कितना लाभ होगा, एक सौ बानवे रुपये का। लेकिन percentage पूछा है, लाभ परसेंटेज, तो ये हो जाएगा एक सौ बानवे बटे बारह सौ अस्सी गुना सौ। इन्हें आपको इनकी सिंपल करते हैं तो आंसर आएगा पंद्रह परसेंट, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ने एक रेडियो को बी को बीस परसेंट लाभ पर बेचा, बी ने इसे सी को दस परसेंट लाभ पे बेचा, सी ने इसे डी को पाँच परसेंट लाभ पर बेचा। यदि डी ने इसका मूल्य अट्ठारह सौ चौदह रुपये चालीस पैसे रुपये दिए हों तो ए ने रेडियो कितने रुपए में खरीदा था? तो शुरू में ऐसे देख लेते हैं। सबसे शुरू में ए ने बी को कितने में दिया, बीस परसेंट में। तो बीस परसेंट लाभ पे दिया था, तो बीस परसेंट को हम लिखते हैं एक बटा पाँच, लाभ है तो लिखेंगे छः बटा पाँच। अब बी ने बी ने सी को कितने पे दिया, दस परसेंट हानि पे, तो दस परसेंट को लिखते हैं एक बटा दस, हानि है तो लिखेंगे इसको इसमें से घटा के ऊपर लिख देंगे नौ बटा दस। अभी सी सी ने डी को दिया, सी ने डी को पाँच परसेंट लाभ पे दिया, पाँच परसेंट लाभ, तो पाँच परसेंट को हम लिख सकते हैं एक बटा बीस, और लाभ है तो लिखेंगे इक्कीस बटा बीस। तो ये तो हो गया, लेकिन ये उसके बाद ये अट्ठारह सौ चौदह रुपये चालीस पैसे का दिया उसने। तो पूछ रहा है कि ए ने कितने रुपए में खरीदा था, तो इसको क्या करेंगे, सारों को उल्टा करके गुना कर देंगे। सबसे पहले इसको, क्योंकि पहले दाम पूछ रहे हैं ना पुराना, तो बीस बटा इक्कीस, दूसरा ये है इसको नौ बटा दस को, को लिखेंगे दस बटा नौ, क्योंकि पहला दाम पूछ रहा है, बाद का दाम तो ये है। पहली घटना पूछेंगे तो उल्टा करके गुना कर देंगे पाँच बटा छः, ये छः बटा पाँच को लिखेंगे पाँच बटा छः। अभी इन सब की कैलकुलेशन कर लेंगे। तो इसको पहले, सबसे पहले तीन से काट लेंगे। तीन से ये सात बार कटेगा, ये तीन से कट जाएगा छः सौ दशमलव आठ ज़ीरो। अब इसके बाद इसको सात से काटेंगे तो ये कट जाएगा। सात से सात अठी छप्पन, बचे चार सात छंग बयालीस बयालीस हो गया, फिर बचे दो, दशमलव लगाया गया, सात चौक अट्ठाईस। तो गुना, ये तो पूरा हो गया। इसके बाद इन सब की गुना कर लेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। ये इसका दशमलव हटाने के लिए ये हो जाएगा आठ सौ चौंसठ, ये दस खत्म होगा, गुना बीस गुना पाँच बटे नौ गुना छः। तो कैलकुलेशन करने के बाद इसका आंसर आएगा सोलह सौ रुपये। ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने अपने दो मकान प्रत्येक को चार लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ अठानवे अट्ठावन रुपये का बेचा। एक पर उसे बारह परसेंट लाभ, दूसरे पर बारह परसेंट हानि हुई। पूरे लेन देन में उसे कितने प्रतिशत हानि हुई? ट्रिक है। और वैसे भी जब उतने का ही लाभ हो उतने की हानि तो हमेशा हमेशा हानि होती है। तो इसके लिए फार्मूला है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड। तो एक्स स्क्वायर को बारह गुना बारह बटे सौ, तो हो जाएगा एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस बटे सौ बराबर one point four four percent हानि। ये इसने पूछा, इसमें इसका कोई मतलब नहीं है, ये तो आप कंफ्यूज करने के लिए देते हैं। जब उतना ही लाभ हो उतना ही हानि, तो हमेशा हानि होती है। इस तरह क्वेश्चन परसेंटेज में भी था। ये इसका आंसर है। क्वेश्चन है, यदि बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो जो विक्रय मूल्य है इसे हम लिख लेते हैं, जो क्रय मूल्य है इसको लिख लेते हैं सीपी, ये है बारह, और विक्रय मूल्य या एसपी लिख, ये है नौ। अब इसमें क्या है कि जो सेलिंग प्राइस है, विक्रय मूल्य, वो कम है क्योंकि नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो इनके, इसके लिए फार्मूला क्या है लाभ प्रतिशत के लिए? क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य भाग विक्रय मूल्य। यह सिंपल याद करें, CP minus SP upon SP, क्योंकि वस्तुओं का विक्रय, जो बारह वस्तुओं का मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है।
तो इसमें सी पी हो जाएगा बारह माइनस नौ, एस पी नौ है, तो ये हो जाएगा तीन बटा नौ, तो ये हो जाएगा एक बटा तीन। एक बटा तीन को लिखते हैं हम तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, यही आंसर है। क्योंकि जो सेलिंग प्राइस है वो जो विक्रय मूल्य है, परचेसिंग प्राइस है, उसके बराबर, उसके नौ वस्तुओं का बारह के बराबर है। तो इसकी फॉर्मूला यही है, इसकी trick C P minus S P upon S P. Next question देखते हैं। एक फल विक्रेता द्वारा तैंतीस केले बेचने पर ग्यारह केलों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तैंतीस केले बेचने पर ग्यारह केले, ग्यारह केलों के विक्रय मूल्य या सेलिंग प्राइस के बराबर लाभ होता है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो सेलिंग प्राइस है एसपी और जो विक्रय मूल्य है परचेसिंग प्राइस है सीपी माइनस एसपी, ये कर लेते हैं गुना सौ। तो सेलिंग प्राइस है हमारा ग्यारह, ग्यारह के बराबर करता है ना, तो टोटल कितने, तैंतीस के लिए बेचने में माइनस ग्यारह गुना सौ, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटे बाईस गुना सौ। तो ग्यारह से ये दो बार कट गया और दो से ये पचास बार, तो ये हो जाएगा पचास परसेंट। ये इसका आंसर है।